हमारे साथ जो गाड़ी खड़ी है इस टाइम वो है MG Hector select variant और ये आता है एक तरह से मिड मिड सेगमेंट वेरिएंट। इसका आज हम वॉक अराउंड करने वाले हैं, एक एक फीचर के बारे में आपको बताएंगे, सारी चीज़ें जो इस गाड़ी को वैल्यू फॉर मनी बनाती हैं, इसके साथ साथ इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं वो भी आपको बताएंगे। तो इस वीडियो में बने रहिए। अभी तक आपने हमारे चैनल पे जो भी वीडियोस देखे हैं हेक्टर से रिलेटेड वो जनरली टॉप वेरिएंट के रहे हैं। ये वीडियो जो जनरली रहने वाला है ये रहने वाला है मिड सेगमेंट वेरिएंट, क्योंकि बहुत सारी रिक्वेस्ट ये आ रही थी कि बहुत से लोग जो है वो टॉप वेरिएंट नहीं लेते हैं, वो इस वेरिएंट के लिए जाना चाहते हैं, because ये वेरिएंट पड़ता है आपको तकरीबन इक्कीस साढ़े इक्कीस लाख रुपए ऑन रोड प्राइस, दिल्ली की बात कर रहा हूँ जब हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं। और जनरली इस प्राइस सेगमेंट में आपको मिलती हैं mid segment cars like Hyundai की क्रेटा या फिर किया की सेल्टोज, और ये अपनी सेगमेंट की सबसे बड़ी गाड़ी है, सबसे लंबी गाड़ी है। और अगर आप एक बड़ी गाड़ी रखने के शौकीन हैं तो आप डेफिनेटली MG Hector की तरफ ज़रूर अपना रुख करेंगे और उसको ज़रूर कंसिडर करेंगे। और अगर आप प्लान कर रहे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके बहुत सारे क्वेरीज और क्वेश्चंस जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। तो आइए इस वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। अब गाड़ी के रिव्यू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको इसकी कीज़ दिखा देता हूँ। कीज़ जो है वो कुछ इस तरह से इसकी आती हैं। यहाँ पे आपको लॉक, अनलॉक और बूट ओपन करने का फीचर मिल जाएगा। उसके बाद आते हैं इसकी फ्रंट प्रोफाइल में, जो इसकी खास चीज़ है, इस गाड़ी को सबसे ज़्यादा खास बनाती है इसकी फ्रंट प्रोफाइल, क्योंकि जो मैश, डायमंड मैश में आपको ग्रिल मिलती है क्रोम के साथ, वो इस गाड़ी की जो ओवरऑल लुक है उसको इतना गिगेंटिक बना देती है, इतना मैचो बना देती है। इस ऑब्वियसली अगेन प्राइस की अगर हम बात करें तो उस प्राइस में आपको इस तरह के फेसलिफ्ट के साथ, इतने जायंट फेस के साथ गाड़ी जो है वो बहुत कम देखने को मिलती हैं। लेकिन ये मेरा पर्सनल फेवरेट है जो इसका आगे से लुक इन्होंने इस गाड़ी को दिया है। डायमंड मैश ग्रिल में जो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश में मिलता है और बीच में आपको एमजी का एक बड़ा सा लोगो मिल जाता है। उसके अलावा आपको जो है यहाँ पर नीचे भी क्रोम की जो है फिनिशिंग देखने को मिलती है। ओवरऑल अगर हम हेडलाइट की हाउसिंग की बात करें तो ऑल एलईडी सेटअप आपको यहाँ देखने को मिलता है, लो बीम, हाई बीम और फॉग लैम्प्स के साथ। उसके अलावा आप इसका जो हाउसिंग है वो डिवाइडेड है, यानी कि ऊपर आपको डीआरएल्स मिलते हैं और यही डीआरएल्स जो है वो बेसिकली इसका इंडिकेटर्स का भी काम करते हैं, तो सीक्वेंशियल इंडिकेटर्स का भी काम करते हैं और एलईडी डीआरएल्स का भी ये काम करता है। अब आते हैं साइड प्रोफाइल की तरफ। साइड प्रोफाइल से इस गाड़ी को एक बार देखिए, मतलब मैं आपको इसकी फ्रंट प्रोफाइल जब बता रहा था तो बता रहा था कि फ्रंट मेरा पर्सनल फेवरेट है, लेकिन अगेन जो जिनको बड़ी गाड़ियाँ पसंद है, जिनको लंबी गाड़ियाँ पसंद है, थ्रू आउट आप एक बार इसकी साइड लुक देखिए और साइड लुक में इसकी लेंथ 4.7 मीटर आती है। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस अच्छी खासी 200 प्लस मिलीमीटर की आपको मिल जाती है। टायर्स आपको 18 इंचेस के मिलते हैं। इसका जो प्रोफाइल है वो वो है 215, 55 R18, R18 यानी 18 इंचेस के आपको डायमंड कट ड्यूल टोन में आपको एलॉयज़ मिलते हैं और डिस्क ब्रेक आपको चारों टायर्स में मिलती हैं। अगेन एक एक चीज़ यहाँ पर जो है इस गाड़ी को वैल्यू फॉर मनी बना देती है, चाहे फ्रंट से देखें, चाहे रियर से देखें, चाहे साइड से देखें। फीचर वाइज हम अंदर की जब बात करेंगे तो आप फीचर्स काउंट करते रह जाएंगे, लेकिन उसके फीचर्स नहीं खत्म होंगे। एमजी की बिल्ड क्वालिटी, जिन्होंने गाड़ी को चलाया है या कभी फील किया है वो इसकी बिल्ड क्वालिटी बता सकते हैं कि एमजी की बिल्ड क्वालिटी कैसे रहती है। एक बार इस गेट की हाइट देखिए, कितनी बड़ी हाइट है इस गेट की।
कहाँ से शुरू हो रहा है गेट और कहाँ तक जा रहा है। प्रॉपर रबराइज्ड है, यहाँ पे आपको हर चीज़ जो है रबड़ वगैरह सब प्रॉपर यहाँ देखने को मिलेगी। नीचे भी यहाँ पर जो है प्रॉपर यहाँ पर रबड़ के साथ उसको किया गया है। इनफैक्ट जो बिल्ड क्वालिटी मैं कहूँगा इतना ज़बरदस्त थर्ड है। 1.5 लीटर इसमें आपको टर्बोचार्ज इंजन मिलता है जो प्रोड्यूस करता है अराउंड 140 पीएस की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क। अब बात करते हैं इसकी रियर प्रोफाइल की। रियर प्रोफाइल में एक और खास चीज़ जो इसमें देखने को मिलती है वो है इसकी tail lamp. Connected tail lamps जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। और ये जब आप ट्रस्ट मी कि जब आप इसको रोड पे चलते देखेंगे तो इतनी सुंदर लगती है, इतनी ब्यूटीफुल इसकी लाइट्स लगती हैं। ऑल एलईडी सेटअप अगेन आपको फ्रंट की तरह पीछे भी पूरा ऑल एलईडी सेटअप देखने को मिलता है। और यहाँ एमजी के लोगों के नीचे आपको यहाँ पर एक कैमरा भी देखने को मिल जाता है जो आपको रेयर पार्किंग कैमरा का काम करता है। और नीचे जो लाइट्स हैं जो आपकी नंबर प्लेट्स पे आती हैं वो भी एलईडी लाइट्स यहाँ दी गई हैं। अगेन आपको यहाँ पर जो पार्किंग सेंसर्स हैं वो चार पार्किंग सेंसर मिलेंगे, दो सेंटर में, दो साइड में, चार पार्किंग सेंसर्स के साथ। और बीच में आपको मिलेगी हेक्टर की एक बड़ी सी बैजिंग। और आपको रेयर में डिफॉगर मिल जाएगा, रियर वाइपर मिल जाएगा, स्टॉप स्टॉप लैम्प मिल जाएगा, शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा, स्पॉइलर मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको रियर प्रोफाइल में देखने को मिलेंगी। तो बूट स्पेस यहाँ पर आपको 500 प्लस लीटर का मिलता है। और यहाँ पर आपको नीचे, इसके नीचे भी थोड़ा सा जो है स्पेस मिल जाता है सामान वगैरह रखने का, और अच्छा खासा स्पेस है। आप चाहे तो अपना ठीक ठीक ठाक टूल किट वगैरह रख सकते हैं। और उसके अलावा आपको सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट्स जो है वो सीट्स मिलती हैं, यानी कि आप आगे से भी जो है एक सीट को बेंड कर सकते हैं जिससे कि बूट स्पेस और इंक्रीज हो जाएगी। प्लस अगर आप दोनों सीट्स को यहाँ बेंड कर देते हैं तो फिर 700 प्लस लीटर्स का आपको इसमें स्पेस मिल जाता है। अब इसका ओवरऑल वॉक अराउंड करने के बाद चलते हैं इसके इंटीरियर में, और इसके इंटीरियर में क्या क्या फीचर्स आपको मिलते हैं वो एक एक करके बताते हैं। सबसे पहले करते हैं आपकी रियर सीट की। तो ये हेक्टर में जो सबसे पहले अंदर बैठते ही एक जो फील आती है वो ये कि आपको सेंटर में हम्प बिल्कुल देखने को नहीं मिलता, ज़ीरो हम्प के साथ ये गाड़ी आती है। मुझे समझ नहीं आता कि बाकी के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं और गाड़ियों गाड़ियों में ये चीज़ क्यों नहीं अचीव कर पाते, इतने बड़े बड़े हम्प्स मिलते हैं। लेकिन हेक्टर में स्पेसिफिकली हमने इस चीज़ को हर बार हाईलाइट किया जब भी इसका वीडियो बनाया कि इसमें आपको सेंटर में हम्प देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि जो बंदा सेंटर में बैठता है ना उसके लिए ये चीज़ इतनी कंफर्टेबल हो जाती है कि वो आराम से यहाँ पर अपने पैर रख के लॉन्ग जर्नी में भी जा सकता है। और ये एक्चुअल में थरली जो है वो फाइव सीटर बन जाती है, क्योंकि मेरा मानना ये है कि जहाँ पर भी हम्प रहता है वहाँ पर इस गाड़ी में सेंटर में जो है रियर सीट में बंदा ज़्यादा देर तक ट्रैवल नहीं कर सकता, उसके लिए हमेशा एक इशू रहता ही है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो सबसे पहले बैठते ही मेरे माइंड में आई और मैंने आपके साथ शेयर की। उसके अलावा रियर वेंट्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, अच्छे खासे बड़े रियर वेंट्स हैं। नीचे आपको यहाँ पर जो है टाइप सी पोर्ट्स वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे। नीचे एक थोड़ा बहुत स्पेस भी आपको ठीक ठाक सा देखने को मिलेगा। और लेग स्पेस आप देखिए, आप मेरी हाइट के हिसाब से अभी फ्रंट जो सीट है वो थोड़ी आगे है और भी पीछे हो जाए तो भी इतना स्पेस है कि छः फुट का इंसान भी आराम से बैठ सकता है। प्लस ऊपर आप अगर देखें तो हेड स्पेस भी बहुत बढ़िया है। उसके अलावा जो सबसे अच्छी चीज़ आपको यहाँ देखने को मिलती है वो है इसका पैनोरामिक सनरूफ, जो आपको एक बहुत ही अच्छा क्लियर व्यू स्काई का आपको देखने को मिलेगा। और स्पेशली जब आप रियर सीट में बैठते हैं तो उसका व्यू देखने लायक बनता है। उसके अलावा सेंटर सीट में आपको मैंने बता दी, यहाँ पर आपको जो है हेडरेस्ट भी मिल जाएगा कप होल्डर के साथ।
और ये जो हेडरेस्ट है वो हल्का सा नीचे की तरफ है, थोड़ा ऊपर होना चाहिए था, नीचे जा रहा है, ठीक है कोई बात नहीं। बट अगेन थ्री सीट अगर आप इसको फोल्ड कर देते हैं तो आपको आराम से इसको आप as a three seater use कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर आपको हैंडल अब आपको देखने को मिलेंगे और लाइट्स भी आपको एलईडी लाइट्स यहाँ देखने को मिलेंगी। अगर सफिशिएंट लाइट्स हैं, यानी कि आप चाहें तो अपना आराम से कोई बुक वगैरह रीड करना चाहें पीछे बैठ के तो आप रख कर सकते हैं और लाइट बिल्कुल आपके ऊपर आती है तो किसी और को भी डिस्टर्ब इससे नहीं होगा। प्लस थ्री पॉइंट आपको सीट बेल्ट यहाँ मिलते हैं और हेडरेस्ट जो है, हेडरेस्ट भी अगेन यहाँ पर आपको थ्री हेड्स के लिए जो है एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलते हैं। तो आप चलते हैं आगे की तरफ और आगे के मेन फीचर्स जो इसके हैं वो आपको बताते हैं। भाई सबसे जो मेरा फेवरेट पार्ट है वो है इसकी फ्रंट सीट, क्योंकि इस गाड़ी को ड्राइव करने में जो मज़ा है ना वो पीछे बैठने में नहीं है। डेफिनेटली जब आप पीछे बैठते हैं तो आपको एक अलग कंफर्ट मिलता है, पेनरोमिक सनरूफ का पूरा व्यू मिलता है जो ड्राइवर को उतना अच्छा नहीं मिलता है, बट जो ड्राइव करने में इसको मज़ा आता है वो ऑब्वियसली जब आप फ्रंट सीट पे बैठते हैं या जब आप इसको कमांड करते हैं, पूरा होल्ड करते हैं तो मज़ा आता है। सबसे अच्छा इसको मुझे इसका स्टीयरिंग लगता है, जो लेदर रैप स्टीयरिंग है उसकी क्वालिटी, उसकी जो फील है वो बहुत अच्छी है। इलेक्ट्रिक आपको स्टीयरिंग मिलता है जो बहुत ही कंफर्ट आपको फील करवाता है। स्लो स्पीड में लाइट रहता है, ज़्यादा स्पीड पे आप जाते हैं तो ये हार्ड भी हो जाता है। लेफ्ट साइड में आपको क्रूज़ कंट्रोल के बटन्स मिलते हैं, राइट साइड में आपको मीडिया कंट्रोल्स मिलते हैं और एक हाईलाइट जो हेक्टर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो अब तक कोई भी गाड़ी मैच नहीं कर पाई है वो है इसका 14 इंचज़ का Touchscreen जो आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है। वो इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको फील कराता है बिल्कुल टेस्ला वाली, यानी कि टेस्ला में जो आपको इतनी बड़ी स्क्रीन मिलती है उसी तरह की बड़ी टैबलेट आपको इसमें देखने को मिलेगी। प्लस यहाँ पर आप गियर नॉब एक बार देखिए, कितना प्रीमियम, कितना ज़बरदस्त आपको गियर नॉब मिल रहा है। उसके अलावा आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ट्रैक्शन ऑन ऑफ करने के बटन, मीडिया एसी को मैक्स करने, यानी कि आप एकदम से चाहते हैं कि बहुत गर्म है तो आप एक्सप्रेस कूलिंग चाहते हैं। प्लस यहाँ पर हज़ार्ड लाइट ऑन ऑफ करने का बटन आपको मिलता है। यहाँ पर आपको मिलते हैं इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक और ऑटो, ऑटो होल्ड का फीचर, कुछ दो कप होल्डर मिल जाते हैं और यहाँ पर कुछ थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है सामान वगैरह रखने के लिए। तो सेंटर कंसोल आप देख सकते हैं कितना प्रीमियम यहाँ पर है। और यही एक जो चीज़ है मुझे इसकी सबसे अच्छी लगती है कि आपको पेट्रोल में स्पेसिफिकली जब आप लेते हैं पेट्रोल गाड़ी, उसका जो सेंटर कंसोल है वो बहुत ही प्रीमियम मिलता है। उसके अलावा जो आपको मिलता है यहाँ पे मिलता है वायरलेस चार्जिंग, यानी कि जब आप इसको फ़ोन को यहाँ रखते हैं तो आपका फ़ोन जो है वो चार्ज होने लगता है, यह देख सकते हैं आप। उसके अलावा आपको यहाँ पर यूएसबी पोर्ट भी मिलते हैं, दो यूएसबी पोर्ट हैं। के अंदर आपको है बारह वोल्ट का एक सॉकेट भी मिलेगा, यहाँ अंदर भी है। इनफैक्ट पीछे भी आपको जो है एक बारह वोल्ट का सॉकेट मिल जाएगा, तो कनेक्टिविटी की कोई इशू नहीं है, चार्जिंग वगैरह कोई इशू नहीं है। प्लस आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे बूट जो ग्लव बॉक्स है थोड़ा सा छोटा लगता है बट ठीक है, सफिशिएंट है, ठीक ठाक पेपर्स आपके रखने हो तो आप रख सकते हैं। एसी वेंट्स आपको यहाँ डैशबोर्ड में मिलेंगे, यहाँ पर एयर फ्लो बहुत ज़बरदस्त है, तो कूलिंग बहुत ज़बरदस्त है। MG Hector में कितनी भी गर्मी हो आप इसको लेके निकलेंगे तो एकदम चिल कर देगा, विद इन फ्यू मिनट्स आपको गर्मी बिल्कुल भी फील नहीं होने वाली और बिल्कुल भी ट्रिप वगैरह होने का कोई इशू नहीं है। ये सारी चीज़ें मैं इसलिए बोल पा रहा हूँ क्योंकि मैंने MG Hector को काफ़ी ज़्यादा ड्राइव किया है। ये गाड़ी हमारे पास मल्टीपल टाइम्स रही है, हमने काफ़ी सारे वीडियोज़ इस पर ऑलरेडी बनाए हैं।
एक एक चीज़ को अच्छे से टेस्ट किया हुआ है और वो सारे टॉप वेरिएंट है। ऑब्वियसली टॉप वेरिएंट और मिड वेरिएंट के एसी में कोई डिफरेंस नहीं होगा, इसलिए मैं इस बात को लेकर श्योर शॉर्ट हूँ कि एसी इसका यहाँ पर भी इस वेरिएंट में भी आपको बहुत अच्छा मिलने वाला है। सेंटर में आप देखें एकदम यहाँ पर आपको जो एक ग्रेइश आपको यहाँ पर लाइंस के साथ जो है फील मिलती है, क्या प्रीमियम फील है यार, क्या शानदार एकदम ज़बरदस्त। आपको टिल्ट या स्टीयरिंग मिल रहा है, यहाँ पे टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग आपको यहाँ नहीं मिलेगा। स्टार्ट स्टॉप बटन यहाँ पर आपको मिलता है। राइट साइड में आपको यहाँ पर ओ के कंट्रोल्स मिलते हैं, राइट लेफ्ट यानी कि आप यहाँ से ओ से अपना जो है इलेक्ट्रिको इलेक्ट्रॉनिकली जो है एडजस्ट कर सकते हैं। फोल्डेबल आपको ओ नहीं मिलेंगे, लेकिन एडजस्टेबल आपको प्रॉपर मिलेंगे। ये भी सॉफ्ट टच ही है, थोड़ा सा हार्ड है बट है सॉफ्ट में ही है यहाँ भी, लेकिन बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे यहाँ पर जो इंटीरियर्स हैं। फैब्रिक सीट्स के साथ आता है, लेदर अपहोल्स्ट्री आपको नहीं मिलेगी और वेंटिलेटेड सीट्स का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलेगा। हम राइट साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको जो है विंडोज़ का अप डाउन के कंट्रोल मिल जाएंगे। सिंगल क्लिक आपको आ, सिर्फ ड्राइवर साइड जो है आपको सिंगल क्लिक डाउन मिलेगा। मैं आपको एमआईडी दिखाना चाहूँगा। एमआईडी में यहाँ पर आपको कई सारी चीज़ें जो हैं देखने को मिलती हैं। इसमें व्यू आप अगर अपना कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, इसमें क्या आपको माइलेज मिल रही है, प्लस यहाँ पर व्यू वगैरह आप चाहते हैं कि उसका फीचर्स ब्राइटनेस वगैरह चेंज करना है, फटीग ड्राइविंग, प्लस म्यूज़िक क्या चल रहा है, फ़ोन आपका कनेक्टेड है, तो वो सारी नेविगेशन से रिलेटेड ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। यानी कि पूरी तरह से एमआईडी जो है वो कस्टमाइजेबल है आपके लिए। उसके अलावा लेफ्ट साइड में जब इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें, बहुत सारी चीज़ें हैं यार, मतलब टच वगैरह इतना शानदार है इसका। आप देखें यहाँ पर कुछ दिक्कत नहीं है, फर्स्ट क्लास चलता है और इतनी बड़ी स्क्रीन यार, मज़ा आ जाता है एक बार अगर आप इस पर आप गूगल मैप वगैरह चलाएँ। हालांकि जो इनबिल्ट आपको मिलता है मैप माई इंडिया का सिस्टम मिलता है, जो आपकी जो इंटरनल सिम रहती है उससे कनेक्टेड रहता है हर टाइम, यानी आपको हर बार इसको इंटरनेट से कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। मैप माई इंडिया के थ्रू आप इसमें अपना जो है नेविगेशन चला सकते हैं। उसके अलावा एप्पल कारप्ले एंड्रॉयड ऑटो जो है वो आपको वायरलेस मिलता है, जिससे कि गूगल मैप भी आप यूज़ कर सकते हैं और वो भी अगेन बहुत सीमलेस चलता है, कोई इशूज़ में नहीं आता है। एसी वगैरह के आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ से आप अपना जो है एसी वगैरह का सेट कर सकते हैं, क्या लेवल रखना है, प्लस आप ब्लोअर स्पीड वगैरह यहाँ से सेट कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ से हो जाएंगी। एसी ऑन ऑफ वगैरह कर सकते हैं। यानी कि एक थोड़ा सा ये ज़रूर है कि यहाँ पर आपको हर बार टच करके ही यूज़ करना पड़ेगा। वॉल्यूम कंट्रोल के लिए ज़रूर यहाँ पर आपको प्लस माइनस के बटन दिए गए हैं, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि आपको जो है वो अंदर जाके मीडिया से ऑन ऑफ करना पड़ेगा, या फिर ड्राइवर ही जो है वो यहाँ से प्लस माइनस करके वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकता है। वो पैसेंजर भी यहाँ से प्लस माइनस से वॉल्यूम कम या ज़्यादा कर सकते हैं। प्लस यहाँ एम्बिएंट लाइटिंग भी आपको मिलेगी, अभी फिलहाल नहीं जल रही है, दिन का टाइम है। I R V M की बात करें तो I R V M आपको मैनुअल मिलेगा, ग्लास होल्डर आपको यहाँ मिल जाएगा, ऊपर कुछ लाइट्स आपको मिल जाएंगी। यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर भी आपको जो है वैनिटी मिरर मिलेगा विद लाइट। दूसरा पैसेंजर साइड पे भी आपको वैनिटी मिरर मिलेगा विद लाइट। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको यहाँ पर भी फीचर्स भर भर के मिलने वाले हैं और ये सारी चीज़ें कई बहुत सारी गाड़ियों में आपको नहीं मिलती हैं जो वैनिटी मिरर वाली चीज़ है ड्राइवर साइड पे, लेकिन यहाँ पर आपको मिलता है। सनरूफ देखिए, पेनरोमिक सनरूफ का व्यू देखिए, कितनी बड़ी आपको पेनरोमिक सनरूफ मिलती है। और पीछे तक अगर आप गाड़ी का देखें तो कितना मतलब जायंट गाड़ी है। मैं जैसे आपको बता रहा था 4.7 मीटर की ये गाड़ी ओवरऑल पड़ती है, five seater, plus boot space आपको 500 प्लस लीटर का मिलता है। तो कितनी बड़ी गाड़ी आपको इस जो है इस प्राइस सेगमेंट में मिलती है। बाकी हम इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें, सेटिंग पे जाके आप सनरूफ जो है यहाँ पे सेटिंग वगैरह चेंज कर सकते हैं, लैंप्स की, अपनी विंडोज़ की लॉक अनलॉक करने का जो है पूरा ड्राइवर डोर ही अनलॉक होगा या सारे डोर्स अनलॉक होंगे, वाइपर की सेटिंग, वायरलेस चार्जिंग, फ़ोन, एक एक चीज़ के ऊपर नहीं जाएंगे। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो हमारे प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं, उसमें एक एक चीज़ हमने अच्छे से एक्सप्लेन की हुई है और बहुत सारी चीज़ें जो हैं आपको इसमें देखने को मिलेंगी। एक एक चीज़ कवर करने लगेंगे तो वीडियो जो है वो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए इसको यहाँ पर इसको यहीं समराइज़ करते हैं। उसके अलावा जो यहाँ पर आपको 75 प्लस कनेक्टेड कार फीचर्स मिलते हैं, यानी कि कार कनेक्टेड फीचर्स आपको मिलते हैं। एक जो और ख़ास चीज़ है वो इसमें वॉइस कमांड फीचर्स वगैरह रहते हैं, जैसे कि हेलो एम जी आप बोलेंगे, hello M G open the sunroof, तो आप देख सकते हैं कि हेलो एम जी बोलते ही उसने जो है Sunroof ओपन कर दिया। यानी कि इस तरह के बहुत सारे वॉइस कमांड फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलते हैं। एक आधा और ट्राई कर लेते हैं। Hello M G A C off कर दो, तो इसने ए सी जो है वो ऑफ कर दिया है पूरी तरह से। टेम्परेचर डाउन कर सकते हैं, फ़ैन की स्पीड अप एंड डाउन कर सकते हैं, एफएम का म्यूज़िक बजाने को बोल सकते हैं, जो Sunroof ऑन और ऑफ, ओपन और क्लोज़ करवा सकते हैं। तो बहुत सारी जो है वॉइस कमांड फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलते हैं। तो ये एक अगेन एक अच्छा फीचर है, जब आप ड्राइव कर रहे होते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें मैनुअली करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इसको वॉइस कमांड दीजिए और आपका ये ऑर्डर लेके वो सारी वॉइस कमांड्स कंप्लीट कर देगी। चलिए अब बाहर चलते हैं और इसका जो है समराइज़ करते हैं। तो ये थे सारे इसके इंटीरियर फीचर्स, एक्सटीरियर हमने वॉक अराउंड आपको सारा बता दिया। अब इसको बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स के ऊपर। तो आपको इसमें मल्टीपल एयरबैग्स मिलते हैं, यानी कि आपको सेफ्टी का भी पूरा ध्यान आपका रखा गया है। A B S, E B D, auto hold, ये सारे फीचर्स आपको इसमें आप मिल जाते हैं जो आपकी सेफ्टी का ध्यान रखते हैं। प्लस बिल्ड क्वालिटी मैंने आपको बताई कि इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत शानदार है, जिससे कि आप अपनी फैमिली के साथ जब इस गाड़ी के जा रहे हैं तो आप बिल्कुल एकदम निश्चिंत होकर इस पर जा सकते हैं, ड्राइव कर सकते हैं। आपको पता है कि ये गाड़ी आपको हर सिचुएशन में सेफ रखेगी, चाहे आप ड्राइव कर रहे हैं, चाहे जो कोई भी अगर मिस हैपनिंग भी होती है तो भी। तो ये गाड़ी जो है पूरी तरह से सेफ़ है, फीचर रिच है। किसी भी एस्पेक्ट को उठा के देख लें, technology wise, features wise, safety wise, हर बिल्ड क्वालिटी वाइज, हर चीज़ में जो है इस गाड़ी अपने आप को अच्छे से प्रूव किया है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि ये वाला वेरिएंट अगर आप लेते हैं, यानी कि सेलेक्ट वेरिएंट आप लेते हैं, शाइन वेरिएंट आप लेते हैं, मिड सेगमेंट वेरिएंट की स्पेसिफिकली हम बात कर रहे हैं आज, तो आपको value for money मिलेगा, यानी कि कॉस्ट आपको पड़ेगी तकरीबन 20-21 लाख की। फीचर्स आपको दमदार मिलने वाले हैं, भर भर के इसमें फीचर्स मिलने वाले हैं। अगर आप इस चाहते हैं तो अपने नियरेस्ट शोरूम पे जाइए, इस गाड़ी को ज़रूर कंसिडर कीजिए, टेस्ट ड्राइव लीजिए एंड मार्क माय वर्ड्स कि आपको ये गाड़ी चलाने के बाद, देखने के बाद तो आप पहले फर्स्ट फर्स्ट लुक में ही आप फ्लैट हो जाएंगे, यानी कि आपको पसंद आ जाएगी गाड़ी, ये तो पूरी तरह श्योर शॉट है। प्लस जब आप इसकी टेस्ट ड्राइव लेंगे, इसको कुछ किलोमीटर्स चलाएंगे, तो आपको ड्राइव करने में भी गाड़ी इतनी शानदार, इतनी ज़बरदस्त लगेगी, यानी कि जो आपका एक स्टांस है, जो सिटिंग आपका पोस्चर रहता है अंदर बैठ के, इतनी कमांडिंग पोजीशन आपको मिलती है कि वहाँ से ड्राइव करने के बाद फिर आपको और कोई गाड़ी इसके सामने पसंद ही नहीं आएगी। हालांकि मार्केट में कंपटीशन जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी जो है कट थ्रोट कंपटीशन है, लेकिन फिर भी मैं मानता हूँ कि MG Hector अपनी एक अलग पहचान बनाए हुए हैं मार्केट में। और इसके जितने वेरिएंट्स आते हैं, यानी कि तकरीबन चौदह से पंद्रह लाख से गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, पच्चीस लाख तक इसका टॉप वेरिएंट जाता है। आपकी बजट के अकॉर्डिंग, आपके पॉकेट के अकॉर्डिंग ये गाड़ी का कोई ना कोई वेरिएंट आपको ज़रूर सूट कर जाएगा। तो ड्राइव एक बार अपने नियरेस्ट शोरूम पे जाइए, टेस्ट ड्राइव लीजिए और कंसिडर कीजिए MG Hector को। अगर ये वीडियो आपने यहाँ तक देख लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। उन लोगों तक ये वीडियो भी आप शेयर कर सकते हैं जो MG की हेक्टर या कोई भी प्रॉपर एक SUV लेने की सोच रहे हैं और जिनका बजट जो है वो बीस इक्कीस लाख के आसपास है। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले वीडियोज़ भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.